हेलो फ्रेंज वेल्कम बेक टो मैं चैनल आज हम बना रहे हैं आलू बैंगर चटपटे तो उसके लिए हमने एक कुकर रख दिया है गैस पर उसमें डालेंगे तो को इसमें आप आप ओल भी डाल सकते हूँ घी को गरम होने देंगे इसमें एड़ करेंगे एक चमत जीरा थोड़ा साबुद धनिया क्रश किया हूँ सुखी सबजी में साबुद धनिय का बहुत अच्छा फ्ले वराता है हलका से इसको मिक्स करेंगे और इसमें कटे हुए प्याज डाल देंगे उसको भी थोड़ा सा भून लेंगे अब इसमें एड़ करेंगे आधा चमच हल्दी पाउडर आधा चमच नमक आप अपने टेस्ट के अकोडिं दीजेगा नमक और इसमें एड़ करेंगे हम दो टमासर और तो तील हरी मिक्ची कटे ही और इसको अच्छे से कुप कर लेंगे इसमें थोड़ी सी एक टी स्पून कसूरी मेथी एड़ करेंगे तो इसको अच्छा मसाला भून गया है हमारा अब एड़ करेंगे हम दो मीडियम साइज के आलू उसको हलका सब भून लेंगे अब इसमें एड़ करेंगे हम दो मीडियम साइज के बैंगन और इसको भी थोड़ा सा मिक्स करेंगे और भून लेंगे दो मिनट्ट सबजी को थोड़ा सा भून के फिर पकाने का टेस्ट अलग आता है अच्छे से भून गया है अब हम इसको दो सीती लगा देंगे गुकर में तो यह हमारी सब्जी बनकर रेड़ी है चलिए देखते हैं कैसी बनी है यह हमारे चटपटे मसाले वले आलू बैंकन तयार है आप इससे बनाएगे बिल्कुल एजी सिंपल सी रेसिपी है फटा फट से बनने वाली है और बहुत टेस्टी बनती है तो आप भी इससे बनाएगा और मेरे साथ शेयर कीजिएगा तो फिर मिलेंगे हम किसी नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ तब तक कीप वाचिंग सब्सक्राइब मैं चैनल बाबाई